हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप लोगों का इस यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास सेवन्थ की जो science है उसके चैप्टर नंबर वन के Question Answers यानी NCERT solution. तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन, और ये है why do organisms need to take food. जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं यानी जो जीव जंतु होते हैं उनको जो है भोजन की ज़रूरत क्यों पड़ती है, उन्हें भोजन करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है। तो देखेंगे इसका आंसर। इसका आंसर आप इस तरह से लिखेंगे, all living organism require food to survive. यानी जितने भी जीव जंतु हैं जो ज़िंदा रहते हैं उन्हें ज़िंदा रहने के लिए फूड की ज़रूरत होती है। ठीक है, फूड की ज़रूरत होती है। It gives them energy, ये उन्हें एनर्जी देता है टू परफॉर्म वेरियस एक्टिविटीज़, अलग अलग तरह की एक्टिविटीज़ करने के लिए उन्हें ये एनर्जी देता है। कौन? Food. All activities such as playing, running, walking, studying etc. ये सारी एक्टिविटियाँ जैसे कि खेलना, रनिंग हो गया दौड़ना, वॉकिंग मतलब चलना, स्टडिंग मतलब पढ़ना, इन सब के लिए हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है जो कि हमें फूड से मिलती है। उसके बाद रिक्वायर एनर्जी, एनर्जी की ज़रूरत है ना। The various components present in our food such as carbohydrates, proteins, fats, vitamins and minerals provide energy to our body. तो जो फूड में जो बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं यानी उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं जैसे कि carbohydrates, proteins, fats, vitamins, minerals, तो ये सब मिलकर क्या करते हैं, हमारी बॉडी को एनर्जी देते हैं। ठीक है, उसके बाद आगे है these are also important for growth and development of the body, और ये हमारी बॉडी की ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए भी ज़रूरी हैं। तो इस तरह से आप लिखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। फिर इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन है distinguish between a parasite and saprotrophs. ठीक है, तो आपको क्या करना है, पैरासाइट और सेप्रोट्रोफ के बीच जो डिफरेंस है वो बताना है कि दोनों में क्या अंतर है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप इस तरह से लिखेंगे, आपने दो कॉलम बनाने हैं और एक में पहले कॉलम में आप ऊपर हेडिंग डालेंगे पैरासाइट और दूसरे में सेप्रोट्रोप। ठीक, उसके बाद पैरासाइट वाले कॉलम में आप लिखेंगे पैरासाइट लिव ऑन और इन other organisms. जो पैरासाइट्स होते हैं वो रहते हैं कहाँ? दूसरे ऑर्गेनिज्म पे, ठीक है, यानी दूसरे जीव जंतुओं पे, उनके शरीर पे, उनकी बॉडी पे ये रहते हैं। और ये जो जिसकी बॉडी पे ये रहते हैं उसे होस्ट कहते हैं, ठीक है। पैरासाइट जिन दूसरों की बॉडी पर रहते हैं उन्हें होस्ट कहते हैं। And obtain their food from them, और ये उन्हीं से अपना फूड ले लेते हैं, ठीक है। जिनकी बॉडी पे पैरासाइट रहते हैं उन्हीं से ये अपनी अपना फूड ले लेते हैं। दूसरी बात सेप्रोट्रोप में आप लिखेंगे saprotroph obtain their food from dead and decaying organism. जबकि जो सेप्रोट्रोप होते हैं वो अपना फूड कहाँ से लेते हैं? वो डेड यानी मरे हुए एंड डिकेइंग ऑर्गेनिजम्स, यानी ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनकी बॉडी जो है सड़ रही होती है, ख़त्म हो रही होती है, ऐसे ऑर्गेनिज्म से सेप्रोट्रोप अपना फूड लेते हैं। They do not require any host, उन्हें होस्ट की ज़रूरत नहीं होती है। दूसरा पॉइंट होगा they harm the body of host. ये जो होते हैं, जो पैरासाइट होते हैं, ये होस्ट की बॉडी को हार्म करते हैं। जबकि जो सेप्रोट्रोप होते हैं दे आर क्लीनिंग एजेंट्स. ये क्या हैं? ये क्लीनिंग एजेंट्स हैं। यानी मान लो अगर कोई जानवर मरा है और उसकी बॉडी अगर सड़ेगी तो उसमें से बदबू आएगी, तो ये क्या करते हैं, ये उसकी बॉडी को खा जाते हैं, तो जिससे कि वो उसका सफाया हो जाता है। तो ये क्या है, ये क्लीनिंग एजेंट्स है, यानी ये बढ़िया हैं। उसके बाद आगे है leech is an example of parasite. जो लीच है वो क्या है, एक पैरासाइट है। जो जो जुए होते हैं, जुए वो क्या हैं, वो पैरासाइट हैं। वो जिस आदमी के सर पे होते हैं उसी से अपना फूड लेते हैं। तो इस तरह से लीच क्या है, एक पैरासाइट है। जबकि जो है यहाँ पे है फंगी, जो फंगी है वो क्या है, वो सेप्रोट्रोफ है। फंगी जो है सेप्रोट्रोफ है। फिर इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, और ये है how would you test the presence of starch in leaves, यानी आप कैसे पता लगाएंगे कि लीव्स में स्टार्च है या नहीं। ठीक है, तो इसका आंसर आप इस तरह से लिख सकते हैं, the presence of starch in leaves can be tested by iodine test. तो अगर आपको पता लगाना है कि पत्तियों में स्टार्च है या नहीं, तो इस बात का पता आप आयोडीन टेस्ट की मदद से लगा सकते हैं। ठीक है, when we remove chlorophyll from leaf, जब हम पत्ती से क्लोरोफिल हटाते हैं by boiling it in alcohol, जब हम क्या करते हैं, पत्तियों में से क्लोरोफिल को हटाते हैं और क्लोरोफिल को हटाने के लिए हम क्या करते हैं, उसको अल्कोहल में बॉईल करते हैं। ठीक है, and then put two drops of iodine solution, और फिर इसमें हम दो ड्रॉप डालते हैं किसकी, आयोडीन के सॉल्यूशन की।
Its colour change to blue. तो इसका जो रंग होता है वो ब्लू में चेंज हो जाता है। Indicates the presence of starch, और यही जो है इंडिकेशन है या प्रूफ है कि इसमें स्टार्च है। ठीक है, तो क्या करना है आपको, आपको वो पत्ती लेनी है, उसमें से क्लोरोफिल हटाने के लिए आपको उसमें से क्लोरोफिल हटाने के लिए आपको उसको अल्कोहल में बॉईल करना है। ठीक है, फिर उसमें उस पत्ती में दो ड्रॉप आपको आयोडीन सॉल्यूशन डालना है और उस पत्ती का रंग ब्लू हो जाएगा और ये सबूत है कि उसमें स्टार्च है। फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर और ये है give a brief description of the process of synthesis of food in green plants. यानी आपको उस प्रोसेस के बारे में बताना है जिस प्रोसेस की मदद से ग्रीन प्लांट्स अपना फूड सिंथेसाइज करते हैं यानी बनाते हैं। ठीक है, तो आपको उस प्रोसेस के बारे में बताना है जिस प्रोसेस की मदद से ग्रीन प्लांट्स अपना फूड बनाते हैं। तो देखो इसका आंसर आप इस तरह से लिखेंगे, green plants use a process called as photosynthesis to prepare their food. जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो एक प्रोसेस यूज़ करते हैं जिसे क्या कहते हैं, फोटोसिंथेसिस कहते हैं, ताकि वो अपना फूड बना सकें, अपना भोजन बना सकते हैं, बना सकें। ठीक है, तो ग्रीन प्लांट्स क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस की मदद से अपना फूड बनाते हैं। The process is as follows. तो यहाँ पे प्रोसेस लिखी हुई है पूरी, तो कैसा कैसा क्या क्या होता है देखो। Water is taken from the roots of the plant, जो पानी होता है वो जड़ों के मदद से ले लिया जाता है। And it is transported to leaves of the plant, और ये जो है ये पत्तियों तक यानी उसकी प्लांट की लीव्स तक पहुंचा दिया जाता है। ठीक, उसके बाद आगे है फिर carbon dioxide from air enters the leaves through pores called stomata. और जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है ये कहाँ से आता है, ये पत्तियों पे जो प्लांट होता है उसकी पत्तियों पे छोटे-छोटे पोर्स होते हैं यानी छेद होते हैं, जिनको क्या कहते हैं, स्टोमेटा कहते हैं। और इन स्टोमेटा की मदद से जो है कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट की पत्तियों के अंदर ले लिया जाता है। उसके बाद water molecule is broken down into hydrogen and oxygen with the help of sunlight. तो सनलाइट की मदद से जो है वाटर का जो मॉलिक्यूल होता है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में बदल जाता है या टूट जाता है। देखो वाटर का फॉर्मूला क्या होता है, वाटर मॉलिक्यूल का एच टू ओ, यानी इसमें दो हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है, है ना। तो सनलाइट की मदद से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अलग-अलग हो जाते हैं।
अब देखो, hydrogen combines with carbon dioxide to form carbohydrates. अभी जो हाइड्रोजन होता है ये कार्बन डाइऑक्साइड के साथ जुड़ जाता है और क्या बना देता है, कार्बोहाइड्रेट्स बना देता है। ठीक, उसके बाद देखो photosynthesis is represented by the following equation. जो फोटोसिंथेसिस है उसकी यहाँ पे इक्वेशन दे रखी है। तो देखो क्या है, देखो कार्बन डाइऑक्साइड होता है और वाटर होता है, इन दो चीज़ों की प्लांट को ज़रूरत होती है। ठीक है, फिर क्या होता है, सनलाइट, सनलाइट की प्रेजेंस की ज़रूरत है। अगर सनलाइट नहीं होगी तो प्लांट फूड नहीं बना सकता है, है ना। और साथ में क्लोरोफिल की ज़रूरत होती है। किसकी ज़रूरत होती है, क्लोरोफिल। क्लोरोफिल क्या होता है, जो पत्तियों में हरा रंग होता है ना, जिसके कारण पत्तियों में हरा रंग होता है, उसी को क्लोरोफिल कहते हैं। अगर क्लोरोफिल नहीं होगा तो पत्तियों का रंग हरा नहीं होगा। ठीक है, तो क्या क्या चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और सनलाइट, और क्लोरोफिल तो प्लांट की पत्तियों में होता ही है। तो ये सब चीज़ें चाहिए। और फिर बनता है, जब पत्ती को ये सब कुछ मिल जाता है तो क्या बन जाता है, कार्बोहाइड्रेट्स बनता है। और ये कार्बोहाइड्रेट ही क्या है, प्लांट का फूड है। और साथ में ऑक्सीजन प्लांट से बाहर निकल जाती है। ठीक है, तो ये ऑक्सीजन क्या है, ये ऑक्सीजन वही है जो हम लेते हैं जब हम सांस लेते हैं, तो इस ऑक्सीजन को हम ले लेते हैं। This process is performed by the help of chlorophyll, यानी जो ये पूरी प्रोसेस है फोटोसिंथेसिस की, इसमें क्लोरोफिल हेल्प करता है प्लांट की फूड बनाने में। फिर उसके बाद है, फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर फाइव, और ये है show with the help of a sketch that plants are the ultimate source of food. आपको एक स्केच की मदद से बताना है कि जो प्लांट्स हैं वही अल्टीमेट सोर्स हैं फूड के। ठीक है, तो देखो क्या है, आपको ये डायग्राम बनाना है, है ना। ये प्लांट है, ठीक, जो प्लांट होता है जब ये फूड बनाएगा तो सनलाइट इस पर प्लांट पर पड़नी ज़रूरी है। ठीक है, अगर सनलाइट नहीं पड़ेगी तो प्लांट फूड नहीं बनाएगा। और देखो क्या होता है, ये कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जाएगी, है ना, जब वो फूड बना रहा है, और ऑक्सीजन बाहर आ जाएगी जब फूड बन जाएगा। ठीक है, फूड के बनने से पहले कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ जाएगी, पत्तियों से अंदर जाएगी, और फूड के बनने के बाद ऑक्सीजन पत्तियों से बाहर निकल जाती है। ठीक है, और देखो ये जो है, ये जो पत्तियां हैं, इनमें जो हरा रंग होता है वो क्यों होता है, वो क्लोरोफिल के कारण होता है। क्लोरोफिल की मदद से ही जो है पत्तियां अपना फूड बनाती हैं। ठीक है, तो पत्तियों में क्लोरोफिल होता है, इसीलिए उनका रंग हरा होता है।
और देखो प्लांट को जो है फूड बनाने के लिए वाटर की भी ज़रूरत होती है, वाटर की ज़रूरत होती है तो वाटर ये यहाँ से लेगा, ठीक है। इसकी जो रूट्स हैं, जो जड़ें हैं, इनकी मदद से ये मिट्टी से क्या ले लेगा, पानी खींच लेगा, पानी सोख लेगा, ठीक है। अच्छा, और साथ में ये मिनरल्स भी इन्हीं रूट से ही लेता है प्लांट, ठीक है। तो ये है डायग्राम शोइंग फोटोसिंथेसिस, ठीक है। तो ये है, तो ये आप इसमें बना सकते हैं। फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर सिक्स और ये है फिल इन द ब्लैंक्स, यानी आपको इन ब्लैंक्स को फिल करना है। तो सबसे पहले है ए है green plants are called, green plants को क्या कहा जाता है वो आपको यहाँ पे लिखना है इस डैश में। Since they synthesize their own foods, क्योंकि वो अपना फूड जो है खुद बनाते हैं। तो ग्रीन प्लांट्स को क्या कहा जाता है, ग्रीन प्लांट्स को कहा जाता है ऑटोट्रॉफ्स, ठीक है। ऐसा क्यों है, क्योंकि वो अपना फूड खुद बनाते हैं। उसके बाद बी है the food synthesized by the plants is stored as, जो फूड जो है जो पौधे बनाते हैं, प्लांट्स जो फूड बनाते हैं वो किसके रूप में उनके अंदर स्टोर्ड रहता है, जमा रहता है, वो आपको बताना है, ठीक है। तो वो रहता है स्टार्च के रूप में, तो यहाँ पे डैश में आएगा स्टार्च। फिर सी पार्ट है in photosynthesis solar energy is captured by the pigment called dash. तो जब फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है इस समय जो है सोलर एनर्जी जो ले ली जाती है बाय द पिगमेंट, जो पिगमेंट उनमें होता है उसको क्या कहा जाता है, ठीक है, उसे क्या कहा जाता है, उस ग्रीन पिगमेंट को उसे कहा जाता है क्लोरोफिल, ठीक। फिर डी पार्ट है during photosynthesis plants take in dash and release. तो जब फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है तो जो प्लांट्स होते हैं वो कौन सी गैस लेते हैं और कौन सी छोड़ते हैं वो आपको बताना है। तो कौन सी लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, takes in carbon dioxide and release, छोड़ते हैं क्या, ऑक्सीजन। तो ये हो गया ये वाला क्वेश्चन। फिर इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर सेवन और ये है नेम द फॉलोइंग. तो यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा हुआ है और आपको बताना है कि वो किसके बारे में है, ठीक है। तो फर्स्ट है a parasitic plant with yellow slender and tabular stem. तो एक पैरासाइटिक प्लांट है, ठीक है, जो कि येलो होता है और सिलेंडर की शेप में और ट्यूब की शेप में इसका स्टेम होता है। ऐसा कौन सा है, तो ऐसा है कैस्कुटा, ठीक है, क्या है, कैस्कुटा।
उसके बाद जो सेकंड है इसका वो है a plant that has both autotrophic and heterotrophic mode of nutrition. तो ऐसा कौन सा प्लांट है जो ऑटोट्रॉफिक भी है और जो हेटेरोट्रॉफिक भी है, यानी जो खुद भी अपना भोजन बनाता है और जो दूसरे से भी अपना भोजन ले लेता है, वो कौन सा है? वो है पिचर प्लांट। कौन सा है? पिचर प्लांट। फिर उसके बाद है थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड पार्ट है इसका, the pores through which leaves exchange gases. तो जो पत्तियों में जो छेद होते हैं जिनकी मदद से वो गैसेस को अंदर लेते हैं और बाहर छोड़ते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें कहा जाता है स्टोमेटा। फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर एट और ये है टिक द करेक्ट आंसर, यानी सही आंसर पे आपको टिक करना है। तो ये है इसका जो फर्स्ट पार्ट है वो है Amarbel is an example of. तो किस चीज़ का एग्जाम्पल है अमरबेल? अमरबेल है एक पैरासाइटिक प्लांट, तो पैरासाइट में आप इसमें टिक कर देंगे। उसके बाद जो है इसका जो बी पार्ट है वो है the plant which traps and feeds on insects is. तो ऐसा कौन सा प्लांट है जो इंसेक्ट्स को पहले फंसा लेता है और उसके बाद उन्हीं को खा लेता है, वो कौन सा प्लांट है? वो है पिचर प्लांट। ठीक। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन है match the items given in column one with those in column two. तो कॉलम वन के जो आइटम्स हैं उनको आपको कॉलम टू से मिलाना है। तो सबसे पहले कॉलम वन है, इसमें फर्स्ट है क्लोरोफिल और ये आप मिला देंगे लीफ से क्योंकि लीफ में ही क्लोरोफिल होता है। फिर नाइट्रोजन को बैक्टीरिया से, अमरबेल को आप मिला देंगे पैरासाइट से क्योंकि अमरबेल एक पैरासाइटिक प्लांट है। और उसके बाद एनिमल्स को आप मिला देंगे हेटेरोट्रॉप से क्योंकि जो एनिमल्स होते हैं वो हेटेरोट्रॉप्स होते हैं, यानी ये दूसरों से अपना भोजन लेते हैं। और उसके बाद जो है इंसेक्ट्स, इंसेक्ट्स को आप मिला देंगे पिचर प्लांट से क्योंकि जो है पिचर प्लांट इंसेक्ट्स को खा जाता है। फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर टेन और ये है mark T if the statement is true and F if it is false. ठीक है, तो अगर आपको लगा कि स्टेटमेंट ट्रू है तो आपको टी लिखना है और अगर स्टेटमेंट अगर फॉल्स है तो आपको क्या लिखना है, आपको मार्क करना है एफ। ठीक है, तो देखो फर्स्ट पार्ट है इसका, carbon dioxide is released during photosynthesis. जब फोटोसिंथेसिस होती है तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है, क्या ये सही है? नहीं, ये फॉल्स है। जब फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है तो कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जाती है प्लांट के और ऑक्सीजन निकलती है बाहर, तो ये हो गया यहाँ पे फॉल्स।
उसके बाद सेकंड पार्ट है plants which synthesize their food themselves are called saprotrophs. जो प्लांट्स जो हैं अपना फूड अपने आप बना लेते हैं उन्हें कहा जाता है सैप्रोट्रोफ्स। क्या ये सही है? नहीं, ये है फॉल्स। ठीक, क्यों? क्योंकि जो सैप्रोट्रोफ्स हैं वो क्या करते हैं, वो अपना जो भोजन होता है, अपना जो फूड होता है वो डेड ऑर्गेनिज्म से लेते हैं, वो खुद नहीं बनाते हैं अपना फूड। उसके बाद थर्ड है the product of photosynthesis is not protein. जो फोटोसिंथेसिस की जब प्रोसेस होती है उसमें जो प्रोडक्ट बनता है वो प्रोटीन नहीं है, है ना। तो क्या ये सही है? हाँ, ये सही है, ये ट्रू है, क्योंकि उसमें क्या बनता है, कार्बोहाइड्रेट्स बनता है, उसमें प्रोटीन नहीं बनता है फोटोसिंथेसिस से। उसके बाद अगला देखिए, अगला है solar energy is converted into chemical energy during photosynthesis. जब फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है तो सोलर एनर्जी केमिकल एनर्जी में चेंज हो जाती है। क्या ये सही है? हाँ, ये बिल्कुल सही है। तो ये हो जाएगा अपना ट्रू। ठीक, तो ये हो गया। फिर उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 11 है choose the correct option from the following. तो आपको चूज द करेक्ट ऑप्शन दिए हैं, यानी वही है ये टिक द राइट ऑप्शन वाले। तो which part of the plant takes in carbon dioxide from the air for photosynthesis. तो प्लांट का ऐसा कौन सा पार्ट है जो फोटोसिंथेसिस के टाइम कार्बन डाइऑक्साइड एयर से अंदर ले लेता है, वो है स्टोमेटा। ठीक, उसके बाद अगला है क्वेश्चन नंबर 12 और ये भी वही है, choose the correct option from the following. तो इसमें है देखिए plants take carbon dioxide from the atmosphere mainly through their. तो जो है प्लांट्स जो है कार्बन डाइऑक्साइड अपने अंदर ले लेते हैं, है ना, एटमॉस्फेयर से। तो किसके द्वारा लेते हैं ये आपको बताना है। तो वो लेते हैं अपनी लीव्स से। ठीक है, मेनली किससे लेते हैं, लीव्स से लेते हैं। तो स्टेम से भी लेते हैं, फ्लावर से भी लेते हैं, लेकिन मेनली पूछा है यहाँ पे, क्या पूछा है, मेनली। ठीक है, तो मेनली किससे लेते हैं, लीव्स से, पत्तियों से। तो ये होगा इसमें सही।